हेलो फ्रेंड्स तो डैसे हैं आप लोग आप लोग आचे होंगे और अज हम लोग हीरो मोटरो कोप का क्यूट्व का रिजल देखने वाल है जो की आज आउट हो चुका है तो जो लोग चलो 300 के आराउंड इंक्रीजिंग होते हुए देखने को मिल रहा है quarterly basis पे और yearly basis पे देखा जाए yearly basis पे 9700 से बढ़कर ये 10700 हुआ around 303 कह सकते हैं कि ये increasing हुआ 3000 के राउंड ये increase हुआ चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग total expenses भी देख लेते हैं कि इतना कमाने के लिए कंपनी ने कितना expense किया है तो इस quarter में expense देख रहे हैं कि 9000 के राउंड है और last quarter पे expense देखते हैं तो around 8900 के राउंड था तो यहां देख रहे है माइनर था प्रोफिट से हम लोग expenses भी इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है और yearly basis पर देखे तो 8385 से बढ़कर यह 9171 हो चुका है तो देखे रहे हैं क्वाटर्ली basis और yearly basis पर माइनर से हम लोग को expenses में इंक्रीजिंग होते हुए देखने को मिल रहा है और सबसे इंपोर्टेंट हम लोग देख लेते हैं कंपनी का profit क्या है कितना हम लोग difference देखने को मिल रहा है तो यहां पर हम लोग total profit देख रहे है 1066 के राउंड है और last quarter में देख रहे है तो 1032 के राउंड तो यहां देख रहे हम लोग को तो increasing होते हुए देखने को मिल रहा है quarterly basis पे और yearly basis पे भी देखेंगो तो हम लोग को expense total profit में increasing होते हुए देखने को मिल रहा है क्योंकि 1007 से यह 1066 हुआ है तो यह पर देख रहे है quarterly basis पे भी company का profit और income increase हुआ है और yearly basis पे profit और income increase हुआ है तो अब कल market हम देखना रहा है अगर इस result को लेकर market कैसा reaction देती है उसे यह coding हम लोग अपने decision लेकर इस stock का study कर सकते है तो जोले चैनल को subscribe नहीं कि होगा फिले चैनल को subscribe कर लिजग का ताकि इस तरीका का video आप लोग सबसे पहले देख सके मैं फिर मिलता है वीडियो को साथ बाई